हेलो फ्रेंड्स, माई फूट कॉर्णर में आपका स्वावत है, आज मैं आपके साथ रस्मलाई की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, इसके लिए हमने दो लिटर फैट फ्री दूद लिया है, एक लिटर दूद से हम चैना बनाएंगे और एक लिटर दूद से हम रस्मलाई के लिए रबड़ी बनाएंगे, फैट फ्री दूद से हमारा चैना अच्छा बनता है, और अगर आप फुल फैट वाला दूद लेंगे, उससे हमारा चैना बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा, यह हमने दूद को दोने साइट उबालने के लिए गैस पर रख दिया है, यह हमारे चैने के लिए दूद उबर चुका है, अब हम इसे थोड़ी दे थंडा होने के लिए छोड़तेंगे, जब तक हमारे चैने के लिए दूद थंडा हो रहा है, तब तक हमने जो रबड़ी के लिए दूद रखा है, उसमें हम एककटोरी चीनी आड़ कर देंगे, इ केसर से हमारी रबड़ी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा इसमें हम थोड़ी से ड्राइफुग आड़ कर देते हैं मेरे पास बदाम और पिस्ता है हम भी इसमें आड़ कर देते हैं के अब हम थोड़ा ठीक ओने तक पकालेंगे अभी हमारे रस्मलाई के लिए दूद ठीक हो चुक है अब हम इतना ठंडा करना है कि हमारी फिंगर दूद के तापमान को सेहन कर सके अभी हमें चैना बनाने के लिए हमने ये विनिगर लिया है दो जमच आप चाहे तो नीमगुगरस भी ले सकते हैं अब हम इसमें दो जमच पानी आड़ कर देंगे अब इसे निलाकर हम दूद ले डाल देता हैं अभी हम दूद में थोड़ा थोड़ा डालकर इसे खिलाते रहेंगे इस तरह से थोड़ा थोड़ा डाल कर हम इसे हिलाते रहेंगे ताकि हमारा चैना अच्छे से जंग जाए अभी हमारा चैना दूट से अलग हो गया है अब हम इसे चान लेंगे अभी हमें एक खुला बतल ही है उसके ओपर हमने जाली रख दिया और उसके अपडर हमने सूती कपड़ा रख दिया अब हम अपने चैने को इसमें डाल कर चान लेते हैं अभी हमने चैने को चान लिया है अब हम इसमें से पानी निकाल लेंगे इसमें से पानी हमारा अच्छी तरह से निकल जाने जागी है तब ही चैना अच्छे से बनेगा कि कि अब ये जो मारा निचे पानी पेचा है अब हम इसे किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं इस grease में ग्रेवी बनाने के लूच कर सकते हैं दाल गुलने के लिए यूज़ कर सकते हैं घुटा नाख अच्छे से वाश कर लेंगे इसको अच्छी तरह से वाश कर लिया अब हम इसमें से अच्छी तरह से पानी निकाल लेंगे अब हम इसे टैप पे बांग देंगे ताकि इसमें से अच्छे से पानी निकल जाए जब तक हमारे चैने में से पानी निकल गया है तब तक हम एक खुले बतन में एक कटोरी चीनी डाली है अब हम इसमें चार कटोरी पानी आड़ कर देंगे रस्मलाई बनाने के लिए रस्मलाई बनाने के लिए आपको खुला बतन लेना होगा क्योंकि इससे हमारी रस्मलाई तूटेगी भी नहीं और एक दूसर से तच भी नहीं करेंगे इसमें हमने 4 गडोरी पानी एंट पर दिय है रप्डी भी ठंटी हो चुकी है अब हम इसे फृज़ में ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं हम है इसे पानी मी पूरा निकल चुक है अब हम इसे अपनी रस्मलाई बना लेते हैं इसे आप अच्छे से मैश करेंगे जितनी अच्छी मैश होगी हमारी रासमलाई उपनीस वनेगी अब हम इसमें 2 कमच कौन फ्लोर अट कर देते हैं ससे हमारे रासमलाई की भाइनिंग भी अच्छे से हो जाएगी सोर है और झाल Tabii नियूए इसको हम हदेली की पिछले हिसे से अच्छे सी मैश करलेंगे इस तरह से हमारी रस्मलाई के लिए डो बनकर बिल्कुल तयार हो गया है हमारी रस्मलाई के लिये चास्मि में भी अच्छा वाल आ रहा है अब हम इस डो के छोटी-छोटी गोले बना लेंगे अब हम इससे थोड़ा सा टेस्ट करें इसी तरह से हम अपने बाकी के भी गोले त्यार रह लेते अभी हमारे रस्मलाई के लिए गोले त्यार होगे अब हम इसे चास्नी में डाल देते हैं हम एक एक करके इसमें डाल देते हैं अब यह हमारे गोले अपने अब उपर आ रहे हैं इसका मतलब हमारा चैना बिल्कुल अच्छा बनाए 15 मिनट के लिए पकने देंगे और उपर से धकन लगाए अब हम रस्मलाई के गोलों को बिल्कुल भी टच्छ नहीं करेंगे और उसे 15-20 मिनट के लिए पकने देंगे पीच पीच में हम इसे एक बार चेक करते रहेंगे यह देखिए हमारी रस्मलाई कितनी फूल चुकी है अब यह रस्मलाई बन गई है अब हम गयास को बन करके इसे थोड़ी थंड़ा होने के लिए चोड़ते हैं यह हमने रस्मलाई को थोड़ी ठंडी करने के लिए आइस ले लिए अब हम इसमें थोड़ी सी चास्नी रास्टर कर रहते हैं अब इसे आइस वाले पाने में ट्रांसफर कर देते हैं अब सारी शासनी हम ने इसमें डाल दिये अब हम इसे थोड़ी थे ठंड़ा होने के लिए रख देते हैं अब यह रबड़ी हमने फ्रेट से निकाल लिये यह पूरी ठंड़ी हो चुकिया अब हम इसमें अपनी रसमलाई एड़ कर देते हैं अब हमने अपनी रसमलाई सारी इसमें एड़ कर दिये अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे हमारे पास यह दिस्ता है हम इसकी गार्निशिंग कर देंगे अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल लाइकन दबाना ना भूलें और अपने रिव्यूज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दें कर दो तर सक्षिए आपको कर दो कर दो आपको कर दो